स्री गले साय नमखं, मादुर्गा का तिसरा अत्याय, जै मातादि जगदंबा के स्रियंगों की कांती उद्य काल के सहस्नों सुरियों के समान है वे लाल रंग की रेश मी सारी पाने हुए हैं, उनके गले में मुन्ट माला सुभा पा रही है दोनों अस्तनों पर रक्त चंदन का लेप लगा है वे अपने करकमलों में चप मालिका, विद्या, अभय तथा वर्नामक मुद्राय धारन की विराती है तीन नेत्रों से सुवित मुखार बिंदी की बरी सुभा हो रही है उनके मस्तक पर चंद्रमा के साथ ही रत्न में मुखुट बन्दा है वे कमल के आसन पर निराजमान है ऐसी देवी को मैं भक्ती पुरुवक प्रनाम करती हूँ मार्क गेंडे रिशी काते हैं दैत्यों की सेना को इस प्रकार तहस नहस होते देख महा दैत्य सेना पर तिछिक्छुर गोध में भड़कर अंभिका देवी से युद्ध करने के लिए आगे भढ़ा वह असुरन भुमी में देवी के उपर इस प्रकार वानों की वर्षा करने लगा जैसे वादल मेरू गिरी के सिखर पर पानी की धार बर्सा रहा हो तब देवी ने अपने वानों से उसके वान समुँ को अनायास ही काट कर उसके खोरों और सारत्थी को भी माड़ डाला साथ ही उसके धनुस तथा अत्यंत उची धोजा को भी तक्काल काट गिराया धनुस कट जाने पर उसके अंगों को अपने बानों से पिंध डाला धनुस रत गोरे और सारती के नश्ठ हो जाने पर वह असुर ठाल और तलवार लेकर देवी की ओर दोरा उसने तिखी धारवाली तलवार से सिंग के मस्तख पर चोट करके देवी की भी बाई भुजा में बरे बेग से प्रहार किया राजन देवी की बाहँ पर पहुंचते ही वह तलवार पूट गई फिर तो क्रोश से लाल आखे करके उस राक्षस ने सूल हाथ में लिया और उसे उस महादैत्य ने भवती भत्र काली के उपर चलाया वह सूल आकास से गिरते हुए सुर्य मंडल की भादी अपने तेश से प्रजलित हो उठा उस सूल को अपनी ओर आते देख देवी ने भी सूल का प्रहार किया उस से राक्षस के सूल के सैकरो टुकरे हो गए साथ ही महादैत्य चिक्छुर्च की भी थच्चियां उड़ गए वह प्रानों से हाथ धो बैठा महिसास्वर के सेनापती उस प्राक्रमी चिक्छुर के मारे जाने पर देवताओं को पीरा देने वाला चामर हाथी पर चरकर आया उसने भी देवी के उपर सक्ती का प्रहार किया किन्तु जगदंबा ने उसे अपने हुमकार से ही आहतेवं निस्प्रव करके तत्काल भृत्वी पर गिरा दिया सक्ति तूट कर गिरी हुई देख चामर को बड़ा क्रोध हाया उसने सूल चरहाया किन्तु देवी ने उसे भी अपनी वानुद्वारा काट डाला इतने में ही देवी का सिंग उचल कर हाथी के मस्तक पर चड़ बैठा और तैत्ते के साथ फूब जोड लगा कर बहु युद्ध करने लगा वे दोनों लड़ते लड़ते हाथी से फिर्थी पर आ गये और अत्यंत क्रोध में भरकर एक दुसरे पर बरे भैंकर प्रहार करते हुए लड़ने लगे तदंतर सिंग बरे बेग से आकास की और उचला और उधर से गिरते समय उसने पंजों की मार से चामर का सीर धर से लग कर दिया इसी परकार उदगर भी सीला और ब्रिक्ष आदी की मार खाकर रन भुमी में देवी के हाथों से मारा गया तथा कराल भी तांतों को और ठपरों की चोट से धरासाई हो गया क्रोध में भरी भी देवी ने गदा की चोट से उधत का कचुमर निकाल डाला भिंदी पाल से वासकल को तथा वानों से तामर और अंधक को मत के खाट उतार दिया तीनों नेत्रों वाली बर्मेश्वरी ने तिरिसूल से उग्रास्य उग्रविडिय तथा महाहनुनावक दैत्य को मार डाला तलवार की चोट से विडाल के मस्तख को धर से काट गिराया दुर्धर और दुर्मुक इन दोनों को भी अपने बानों से यम लोक भेल दिया इस परकार अपनी सेना का संधार होता देख महिसासुर ने भैसे का रुथारन करके देवी के गनों को ग्रास देना आरुम किया किनी को थुथुन से मार कर किनी को उपर खुरों का प्रहार करके किनी किनी को पूँच से चोट पहुचा कर कुछ को सिंगों से विदर्न करके कुछ गनों को वेक से किनी को सिंग नाद से कुछ को चक्कर देकर और कितनों को नहिस्वास वायू के जोके से धरासाई कर दिया इस प्रकार गनों की सेना को गिरा कर वह असुर महादेवी के सिंग को मारने के लिए छपटा, इससे जगदंबा को बड़ा क्रोध हुआ, उधर महाप्राक्रमी महिसासुर भी क्रोध में भरकर धर्ती को खुरों से खोदने लगा, तथा अपने सिंगों से उंचे उंचे टकरा कर समुद्र सब ओर से धर्ती को तुबोने लगा। हिलते हुए सिंगों के आखात से विदिर्न होकर बादलों के टुकरे टुकरे हो गए। उसके स्वास की प्रचंद वायू के वेग से उरे हुए सैंक्रो परवत आकास से गिरने लगे। इस प्रकार क्रोथ में भरे जंडिका ने उसका बद करने के लिए भयंकर करोथ किया। उन्होंने पास फेकर उस महानसुर को बांध लिया। उस महासंग्राह में बंध जाने पर उसने भैसे का रूप त्याग दिया। और तत्काल सिंग के रूप में वा पकढ़ उग हो गया। उस अवस्था में जग और तलवार के साथ उस पुरस को भी बांग डाला। इतने में ही वह महान गजराज की रूप में परिनत हो गया। तथा अपनी सूर से देवी के विशाल सिंग को खीचने और गरजने लगा। खीचते समय देवी ने तलवार से उसकी सूर काट डाली। तब उस महादैत्य ने पुनह भैसे का सरीर धारन कर लिया। और पहले की ही भाती चराचर प्रानियों सहे तिनों लुपों को व्याकुल करने लगा। तब क्रोज में भरी हुई जगन माता चंडी का बारम बार उत्तम मधू का पान करने और लाल आखे करके हसने लगी। उधरवा पल और प्राक्रम के मद से उन्मत हुआ राक्षा सुकरजने लगा। और अपने सिंगों से चंडी के ओपर परवतों को फेकने लगा। उस समय देवी अपने बानों के समुहों से उसके फेके हुए परवतों को चुर्ण करती हुई बोली। बोलते समय उनका मुख मधू के मत से लाल हो रहा था और वानी नर्खरा रही थी। देवी ने कहा ओ मूर मैं जब तक मधू पीती हूँ तब तक तु छंभर के लिए ख करजना करेंगे। रिशी कहते हैं ऐसा कहकर देवी उचली और उस महाद्यत्य के ऊपर चट गई। फिर अपने पैरों से उसे दवा कर उन्होंने सूल से उसके कंट में आगहात किया। उनके पैर से दवा होने पर भी महिसासुर अपने मुख से दुसरे रूप में बाहर हो करने लगा। अभी सरीर से वह बाहर निकला ही था कि देवी ने अपने प्रभााव से उसे रोक दिया। आठा निकला होने पर वह महाद्य देवी देवताओं ने दिव्य महर्शियों के साथ दुर्गा देवी का अस्तवन किया। गंधर वराज गाने लगे तथा अपसुराएं रित्य करने लगे। जै माता देवी।